So hey learners, welcome back to stock dictionary. Suppose कीजिए मैं आपको एक ऐसे सीक्रेट candlestick pattern के बारे में बताता हूँ जो आपको मार्केट में रिवर्सल्स को आइडेंटिफाई करने में हेल्प करे। वेल, एक ऐसा ही candlestick pattern है जो हमें रिवर्सल्स को एडवांस में प्रिडिक्ट करने में हेल्प करता है। तो इस वीडियो में हम जिस candlestick pattern के बारे में बात करने वाले हैं वो है pin bar. Now the question is, what is pin bar? Simply pin bar एक reversal candlestick pattern है जिसमें कैंडल की बॉडी छोटी होती है पर इसका एक साइड का विक बहुत लंबा होता है। ये दो तरह के होते हैं, बुलिश पिन बार और bearish pin bar. Bullish pin bar की फॉर्मेशन कुछ इस प्रकार है। इसकी बॉडी छोटी होती है पर इसका लोअर विक मतलब नीचे का विक लंबा होता है और अपर विक या तो नहीं होता है या ना के बराबर होता है। एंड इसका कलर मैटर नहीं करता, ये रेड भी हो सकता है और ग्रीन भी हो सकता है। बेरिश पिन बार का बॉडी भी छोटा होता है पर इसका अपर विक लंबा होता है और लोअर विक या तो छोटा होता है या तो नहीं होता है। सेम इसमें भी कलर मैटर नहीं करता, ये रेड भी हो सकता है और ग्रीन भी हो सकता है। नाउ अब इसके पीछे का लॉजिक समझिए कि क्यों जिसका लोअर विक लंबा है वो बुलिश है और जिसका अपर विक लंबा है वो बेरिश है। देखिए, बुलिश पिन बार का लंबा लोअर विक हमें बताता है इस पैटर्न के फॉर्मेशन के दौरान सेलर्स प्राइस को इस पॉइंट तक नीचे लेकर जाते हैं पर सस्टेन नहीं कर पाते क्योंकि यहाँ बायर्स की एंट्री होती है जो वापस प्राइस को ऊपर ले आते हैं। So at the close of this candle हमें यहाँ एक बाइंग प्रेशर देखने को मिलता है, इसलिए इसका कलर मैटर नहीं करता। इवन ये रेड कलर का है फिर भी ये एक बुलिश कैंडल है क्योंकि यहाँ रिजेक्शन नीचे से आ रहा है। अब बेरिश पिन बार के पीछे का लॉजिक समझते हैं। सेम यहाँ आप इसके अपर वीक को देखकर समझ सकते हो रिजेक्शन ऊपर से आ रहा है, मतलब यहाँ हमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिलता है, इसलिए इसका कलर मैटर नहीं करता। इवन ये कैंडल ग्रीन है फिर भी ये एक बेरिश candlestick है। नाउ जो मोस्ट कॉमन मिस्टेक एक बिगनर करता है पिन बार को ट्रेड करते समय वो है जब एक पिन बार चार्ट पर फॉर्म होता है, बिगनर्स यहाँ इमीडिएटली सिर्फ इस पैटर्न के बेस पर ट्रेड ले लेते हैं, बट पिन बार को ट्रेड करने का ये एक गलत तरीका है। इसे एक्सप्लेन करने के लिए मैं आपको दो सेटअप दिखाता हूँ। यहाँ हमारे पास सेटअप नंबर वन है। यहाँ आप देख सकते हो मार्केट डाउनवर्ड मूव कर रहा है और यहाँ हमारे पास एक बुलिश पिन बार है, मीनिंग अब मार्केट में यहाँ से रिवर्सल आ सकता है, मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है, बट प्राइस ऊपर जाने के जगह नीचे चला जाता है, मतलब मार्केट ने इस पिन बार पर रिएक्ट नहीं किया। नाउ अब सेटअप नंबर टू देखते हैं। यहाँ आप देख सकते हो प्राइस यहाँ भी नीचे जा रहा है और यहाँ भी हमारे पास एक बुलिश पिन बार है, पर इस बार मार्केट इस पिन बार पर रिएक्ट करता है और ऊपर चला जाता है। तो अब यहाँ एक क्वेश्चन आता है, ऐसी कौन सी क्वालिटी है जो सेटअप नंबर टू को सेटअप नंबर वन से बेटर बनाता है? दोनों में डाउन ट्रेंड मूव के बाद बुलिश पिन बार बनता है, पर एक में मार्केट पिन बार पर रिएक्ट नहीं करता और दूसरे में मार्केट पिन बार पर रिएक्ट करता है और वहाँ से ऊपर चला जाता है।
सेटअप नंबर वन एक लो क्वालिटी ट्रेड सेटअप है, क्योंकि यहाँ हमारे पास एडिशनल कंफर्मेशन के लिए कोई सपोर्टिंग फैक्टर्स नहीं है, मतलब यहाँ बहुत कम चांसेस है मार्केट का पिन बार के साथ रिएक्ट करने का। और सेटअप नंबर टू एक हाई क्वालिटी ट्रेड सेटअप है, क्योंकि अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पिन बार अपने प्रीवियस सपोर्ट लेवल पर फॉर्म हुआ है। अगर आप पास्ट के डेटा को देखो तो प्राइस इस लेवल पर ऑलरेडी एक बार रिजेक्ट होकर ऊपर चला जाता है, then price वापस इस लेवल को अप्रोच करता है। अब यहाँ एक पॉसिबिलिटी है प्राइस वापस इस लेवल से रिजेक्ट होकर ऊपर चला जाए। तो यहाँ हमारे पास पिन बार के अलावा अदर सपोर्टिंग फैक्टर्स भी है, तो यहाँ चांसेस ज़्यादा है मार्केट इस पिन बार के साथ रिएक्ट करे। नाउ अब समझते हैं हमें कैसे high quality trade setup find करने हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें की लेवल्स को आइडेंटिफाई करना है। यहाँ आप देख सकते हो प्राइस इस लेवल तक ऊपर जाता है और फिर नीचे आ जाता है, जो इसे एक रेजिस्टेंस लेवल बनाता है। नेक्स्ट प्राइस वापस इस लेवल को अप्रोच करता है और आप देख सकते हो यहाँ हमारे पास एक बेरिश पिन बार है। अगेन ये एक बेरिश पिन बार है क्योंकि इसका अपर विक लंबा है और लोअर विक छोटा या ना के बराबर है। यहाँ आप देख सकते हो बायर्स इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करने की कोशिश करते हैं और प्राइस को ऊपर लेकर जाते हैं, पर जब सेलर्स की एंट्री होती है प्राइस ज़्यादा देर रेजिस्टेंस के ऊपर सस्टेन नहीं कर पाता और सेलर्स वापस इस प्राइस को रेजिस्टेंस लेवल के नीचे लेकर आते हैं। तो यहाँ हमें ऊपर से एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिलता है। तो कंफर्मेशन के लिए यहाँ हमारे पास एक रेजिस्टेंस लेवल है। नेक्स्ट प्राइस वापस इस लेवल को अप्रोच करता है और यहाँ हमारे पास एक बेरिश पिन बार है। तो ये सारे फैक्टर्स मिलकर यहाँ हमें एक अच्छा शॉर्ट का अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है। नाउ अब हमें रिस्क मैनेजमेंट के लिए हमें इसके हाई के ऊपर स्टॉप लॉस लगाना है और हमारा प्रॉफिट टारगेट स्टॉप लॉस का तीन गुना होगा। और आप देख सकते हो यहाँ हमारा टारगेट अचीव हो जाता है। आइए कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। सो, यहाँ आप देख सकते हो प्राइस नीचे जा रहा है और यहाँ हमारे पास एक बुलिश पिन बार है। ना अब हमें की लेवल्स को देखना है। तो अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ हमारे पास एक प्रीवियस रेजिस्टेंस लेवल है। चूंकि प्राइस इस लेवल को हिट करता है और यहाँ से नीचे चला जाता है, जो इसे एक रेजिस्टेंस लेवल बनाता है जो ब्रेकआउट के बाद सपोर्ट बन चुका है। और अभी ये पिन बार अपने सपोर्ट लेवल पर है और साथ ही साथ यहाँ हम इसके विक को देखकर समझ सकते हैं प्राइस अपने सपोर्ट लेवल को ब्रेक करने में फेल हुआ है। नाउ अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ हमारे पास एक ट्रेंड लाइन है और प्राइस ट्रेंड लाइन पर मल्टीपल टाइम पास्ट में रिएक्ट कर चुका है। तो यहाँ हमारे पास इस पॉइंट पर दो की लेवल्स है जो इसे एरिया ऑफ कॉन्फ्लुएंस बनाता है। अगर प्राइस एरिया ऑफ कॉन्फ्लुएंस में है, इसका मतलब यहाँ एक हाई पॉसिबिलिटी है प्राइस का इन लेवल्स के साथ रिएक्ट करने का। अब हमारे पास मल्टीपल सिग्नल्स है जो हमें ये इंडिकेट करते हैं अब प्राइस यहाँ से ऊपर जा सकता है। पहला, हमारे पास लेवल ऑफ कॉन्फ्लुएंस है। दूसरा, हमारे पास एक पिन बार है। So based on the multiple factors हम यहाँ बाइक कर सकते हैं और यहाँ हमें अपना स्टॉप लॉस इसके लो के नीचे लगाना है और हमारा प्रॉफिट टारगेट स्टॉप लॉस का तीन गुना होगा। तो आप यहाँ देख सकते हो हमारा टारगेट अचीव हो चुका है। आइए कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं।
So hopefully guys आपको इस वीडियो से थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए best of luck for stock journey.